एक्सरसाइज 3.3 से question no.2 करेंगे। Using divisibility test determine which of the following numbers are divisible by 4 by 8। Divisibility test का यूज करके आप बताइए कि इनमें से कौन-कौन नंबर 4 से डिवाइड हो जाते हैं और 8 से डिवाइड हो जाते हैं। तो हमें 4 और 8 से मतलब है, तो पहले 4 का और 8 का डिविजिबिलिटी टेस्ट समझ लीजिए। देखिए, किसी भी नंबर के पीछे वंस और टेंस प्लेस पे अगर पीछे के दो डिजिट 0 हैं तो वो नंबर 4 से पूरा डिवाइड हो जाता है, या फिर वो पीछे के जो दो डिजिट्स हैं वो मिलके 4 से पूरा डिवाइड हो जाए। लेट सपोज जैसे कि यहाँ पे 26 है, अगर 26 को मैं यहाँ पे कोई बड़ा नंबर है 7 9 8 ऐसे, और पीछे के दो डिजिट्स 26 हैं, अब पीछे के दो डिजिट्स 4 से डिवाइड नहीं हो रहे हैं, फोर सिक्स ज़ा ट्वेंटी फोर, रिमाइंडर 2 आ गया है, तो ये जो पूरा बड़ा नंबर है ये 4 से डिवाइड नहीं हो सकता। तो 4 का रूल ये होता है, या तो पीछे दो जीरो हो या फिर पीछे के दो डिजिट मिलके 4 से पूरे डिवाइड हो जाए। और 8 का जो डिविजिबिलिटी टेस्ट है वो ये है, या तो पीछे के 3 नंबर 0 हो, जैसे कि 7 9 6 और आगे यहाँ पे ये तीनों 0 हैं, तो 8 से डिवाइड हो जाएगा, या पीछे के जो 3 नंबर हैं ये मिलकर 8 से पूरा डिवाइड हो जाए। ऐसे यहाँ पे कोई भी नंबर होता, जैसे कि 7 2 0 होता, तो 0 7 2 ये पीछे के 3 डिजिट ले लिए मैंने, इन्हें 8 से डिवाइड करता हूँ तो एट नाइन ज़र ये 72 हो गया। तो पीछे के 3 डिजिट्स मिलके अगर 8 से पूरा डिवाइड हो जाते हैं तो आगे ये नंबर कितना भी बड़ा हो, जैसे इतना बड़ा नंबर होता तो ये 8 से डिवाइड हो जाएगा। ये है। अब ए पार्ट से हम शुरू करते हैं। पहले हम 4 के लिए चेक करेंगे, तो 4 के लिए हम पीछे के 2 डिजिट्स को लेंगे और उन्हें 4 से डिवाइड करेंगे। तो ये 2 ले लिए मैंने पीछे के, तो 4 वन ज़ार फोर हो गया और ये 3 आ गया, ऊपर से 2 उतारा तो फोर एट ज़ार थर्टी टू हो गया और रिमाइंडर आया 0। तो पीछे के 2 डिजिट्स 4 से डिवाइड हो गए हैं, दैट मीन्स ये पूरा का पूरा नंबर 4 से डिवाइड हो जाएगा। तो 4 से तो ये राइट हो गया, यहाँ राइट का मतलब है कि 4 से ही डिवाइड हो रहा है। अब हम 8 के लिए चेक करते हैं। 8 के लिए हमें 3 नंबर लेने पड़ते हैं पीछे के। अब यहाँ तो ये 3 ही है, तो इन सारों को लेते हैं हम 5 7 2। 8 से डिवाइड करते हैं तो एट सेवन ज़ार फिफ्टी सिक्स होता है, माइनस करके 1 आ गया और ऊपर से ये 2 आ गया, एट वन ज़ार एट हो गया, माइनस करके 4 आ गया रिमाइंडर। तो पूरा तो डिवाइड नहीं हुआ ना, पूरा तब माना जाता जब ये 0 आता, तो पूरा डिवाइड नहीं हो रहा, दैट मीन्स 572 8 से डिवाइड नहीं होगा, मैंने क्रॉस लगा दिया। इसी तरह से आपको बाकी के सारे पार्ट्स करने हैं। अब बी पार्ट देखिए, बी में पहले हम 4 के लिए चेक करेंगे और उसके बाद हम 8 के लिए चेक करेंगे। तो 4 के लिए मुझे पीछे के 2 डिजिट्स लेने हैं और ये हैं 52।
मैं फोर से डिवाइड करता हूँ तो फोर वन ज़ार फोर हो गया, ये वन आ गया और ये ऊपर से टू आ गया और फोर थ्री ज़ार ये ट्वेल्व हो गया और ज़ीरो आ गया है रिमाइंडर। फोर से पूरा डिवाइड हुए दो डिजिट, अब ये सारा नंबर फोर से डिवाइड हो जाएगा तो फोर के लिए ये राइट है। एट के लिए हमें तीन नंबर लेने पड़ते हैं पीछे के, तो एक दो तीन, ये थ्री हंड्रेड फिफ्टी टू, इसको डिवाइड करके देखते हैं एट से, तो एट फोर ज़ा थर्टी टू हो गया, माइनस करके थ्री आ गया, ऊपर से टू उतारा, एट फोर ज़ा थर्टी टू आ गया, माइनस करके रिमाइंडर जीरो। पीछे के तीन नंबर एट से पूरा डिवाइड हो रहे हैं, तो अब ये नंबर कितना भी बड़ा हो ये सारा एट से डिवाइड हो जाएगा, तो ये एट से भी डिवाइड हो जाएगा। अब आते हैं सी पार्ट पे, तो सी पार्ट में फाइव फाइव जीरो जीरो ये नंबर लिखा हुआ है, तो मैंने बताया कि अगर पीछे आपके दो जीरो हैं तो वो नंबर फोर से डिवाइड हो जाता है। तो यहाँ देखते ही पता चल गया कि दो जीरो हैं तो ये फोर से तो डिवाइड हो जाएगा। अब बात आती है एट की। एट के लिए हमें इसमें तीन नंबर लेने पड़ेंगे पीछे के, तो पीछे के तीन नंबर उठाए तो ये फाइव हंड्रेड बन गया। अब इसे एट से डिवाइड करते हैं तो एट सिक्स ज़ार हो गया फोर्टी एट, माइनस करके टू आया, ऊपर से जीरो आ गया और एट टू ज़ार हो गया है सिक्सटीन, रिमाइंडर आ गया है फोर, तो पूरा तो नहीं हो रहा डिवाइड, दैट मीन्स ये पूरा नंबर एट से डिवाइड नहीं होगा। अब डी पार्ट देखिए, डी पार्ट के अंदर पहले फोर के लिए अगर चेक करें तो मैंने बताया फोर के लिए कि पीछे दो जीरो होने चाहिए, यहाँ पे दो जीरो हैं तो ये फोर से तो डिवाइड हो जाएगा। और एट के लिए मैंने बताया अगर पीछे तीन जीरो हो तो वो एट से डिवाइड हो जाता है पूरा नंबर, यहाँ पे एक दो तीन पीछे तीन जीरो है तो ये एट से भी हो जाएगा। हमें करने की जरूरत ही नहीं पड़ी, जब कोई नंबर होते हैं तो डिवाइड करना पड़ता है, अगर जीरो है तो फिर हम देखते ही बता सकते हैं। तो ये डी पार्ट हुआ। डी के बाद ई पार्ट देखिए, one two one five nine, तो पहले फोर के लिए चेक करेंगे तो पीछे के दो नंबरों को फोर से डिवाइड करके देखते हैं। फोर वन ज़ार फोर हो गया, ये वन आ गया और ये नाइन आ गया, फोर फोर ज़ार सिक्सटीन हो गया, रिमाइंडर आ गया है थ्री। तो फोर से पूरे डिवाइड नहीं हुए हैं पीछे के दो नंबर, दैट मीन्स ये पूरा नंबर फोर से डिवाइड नहीं होगा। अब एट के लिए चेक करते हैं, एट के लिए हमें पीछे के तीन नंबर लेने हैं, तो ये वन फाइव नाइन हो गया और इसे एट से डिवाइड करते हैं तो एट वन ज़ार एट हो गया, माइनस करके सेवन आ गया, ऊपर से नाइन आया, एट नाइन ज़ार सेवेंटी टू हो गया और रिमाइंडर आ गया सेवन। तो पूरा तो डिवाइड नहीं हो रहा, रिमाइंडर आ रहा है, दैट मीन्स कि ये नंबर एट से डिवाइड नहीं हो सकता, तो हम एट के लिए क्रॉस लगा देंगे। आप लैंग्वेज में भी लिख सकते हैं this number is not divisible by four और this number is not divisible by eight. E के बाद पार्ट एफ करते हैं, वन फोर फाइव सिक्स जीरो, तो पहले फोर के लिए चेक करते हैं, तो पीछे के दो नंबरों को डिवाइड करेंगे फोर से, तो फोर वन ज़ार फोर हो गया, माइनस करके टू आया, ऊपर से ज़ीरो आ गया। फोर फाइव ज़ार ट्वेंटी हो गया तो रिमाइंडर ज़ीरो आया। तो पीछे के दो नंबर सिक्सटी हैं, जो कि फोर से पूरा डिवाइड हो गया। तो ये सारा नंबर फोर से डिवाइड हो जाएगा। अब एट के लिए चेक करते हैं। एट के लिए पीछे के तीन नंबर लेने पड़ेंगे तो फाइव सिक्स ज़ीरो हो जाएँगे पीछे के तीन नंबर। अब इसको एट से डिवाइड करते हैं तो एट सेवन ज़ार फिफ्टी सिक्स हो गया, ये ज़ीरो आ गया और ऊपर से ज़ीरो उतारा। एट ज़ीरो ज़ार ज़ीरो आ गया और रिमाइंडर भी यहाँ पे ज़ीरो आ गया। एट से पूरे डिवाइड हो गए तीन नंबर। That means ये पूरा का पूरा नंबर एट से डिवाइड हो जाएगा। अब एफ़ के बाद पार्ट करते हैं जी पार्ट। जी पार्ट में two one zero eight four तो पहले फोर के लिए चेक करेंगे, फिर एट के लिए चेक करेंगे। फोर के लिए पीछे के दो नंबर लेने हैं, ये है एट और फोर। फोर से डिवाइड करता हूं, फोर टू ज़ार एट हो गया और यहां से फिर ये फोर उतरा और फोर वन ज़ार फोर हो गया, माइनस करके रिमाइंडर जीरो आया। दो नंबर पूरा पूरा डिवाइड हो रहे हैं फोर से, that means कि ये जो सारा का सारा नंबर है टू वन ज़ीरो एट फोर, ये फोर से डिवाइड हो जाएगा। अब एट के लिए चेक करते हैं। एट के लिए हमें पीछे के तीन नंबर लेने हैं, तो ज़ीरो एट फोर, एट से इसे डिवाइड करते हैं। अब ज़ीरो तो कुछ होता नहीं आगे, तो ये एट वन ज़ार एट हो गया, माइनस करके ज़ीरो, ऊपर से फोर उतारा और एट ज़ीरो ज़ार ज़ीरो आ गया और फोर आ गया है रिमाइंडर। तो नहीं हो रही है तो डिवाइड पूरे के पूरे, that means ये सारा नंबर एट से डिवाइड नहीं हो सकता है। जी के बाद पार्ट एच करते हैं। एच पार्ट के अंदर ये बड़ा सा नंबर दे रखा है, कितना भी बड़ा हो कितना भी छोटा हो, रूल जो होता है वो रूल ही होता है। आपको फोर के लिए चेक करना है तो जस्ट पीछे के दो नंबर लेने हैं, तो सेवन और टू हो गए हैं, सेवेंटी टू, फोर से डिवाइड करता हूँ, फोर वन ज़ार फोर हो गया, ये थ्री आ गया, ऊपर से टू आ गया, फोर एट ज़ार थर्टी टू आ गया, पूरा डिवाइड हो गया, रिमाइंडर जीरो बचा। That means सारा नंबर फोर से डिवाइड हो जाएगा। एट के लिए चेक करना है तो पीछे के तीन नंबर लेने हैं, ज़ीरो सेवन टू। अब ये ज़ीरो सेवन टू मतलब सेवेंटी टू ही है ये। एट से डिवाइड करेंगे, एट नाइन ज़ा सेवेंटी टू, रिमाइंडर ज़ीरो। पीछे के तीन नंबर एट से पूरा डिवाइड हुए तो सारा नंबर एट से डिवाइड हो जाएगा। एच के बाद आई पार्ट करते हैं। आई पार्ट में वन सेवन ज़ीरो ज़ीरो, तो फोर के लिए और एट के लिए। अब मैं फोर के लिए देखूं तो यहां मुझे पीछे दो ज़ीरो दिखाई दे रहे हैं। जब दो ज़ीरो होते हैं पीछे तो वो फोर से डिवाइड हो जाता है। अब एट के लिए मुझे पीछे के तीन नंबर लेने पड़ेंगे, तो एट के लिए मैं सेवन हंड्रेड को एट से डिवाइड करता हूँ। एट सेवन ज़ार फिफ्टी सिक्स, एट एट ज़ार सिक्सटी फोर, एट एट ज़ार सिक्सटी फोर पे जाएगा और रिमाइंडर यहाँ सिक्स आया और ये ऊपर से ज़ीरो आया, एट सेवन ज़ार फिफ्टी सिक्स आया और रिमाइंडर फोर आ गया फाइनली। तो पीछे के तीन डिजिट एट से डिवाइड नहीं हो रहे हैं, that means ये पूरा नंबर एट से डिवाइड नहीं हो सकता है। लास्ट पार्ट करते हैं टू वन फाइव ज़ीरो। फोर के लिए हमें पीछे के दो नंबर लेने हैं, वो है five zero, that means fifty.
फिफ्टी को फोर से डिवाइड किया, फोर वन ज़ा फोर आया, ये वन आ गया, ये ज़ीरो आ गया, फोर टू ज़ार एट आ गया, माइनस करके टू रिमाइंडर आ गया, तो पूरा तो नहीं हुआ डिवाइड। दैट मीन्स कि ये नंबर फोर से डिवाइड नहीं होगा। अब एट के लिए पीछे के तीन नंबर लेने हैं और ये बन गया है वन हंड्रेड फिफ्टी, तो एट वन ज़ार एट हो गया, सेवन आ गया, ऊपर से ज़ीरो उतारा, एट एट ज़ार सिक्सटी फोर हो गया और यहाँ पे रिमाइंडर सिक्स आ गया। तो ये भी पीछे के तीन नंबर एट से पूरा डिवाइड नहीं हुए हैं। दैट मीन्स ये सारा नंबर एट से डिवाइड पूरा पूरा नहीं हो सकता। तो ये मैंने क्रॉस लगा दिया। लास्ट पार्ट था, क्वेश्चन खत्म। नेक्स्ट क्वेश्चंस के लिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय।